Welcome to all CBSE education in Hindi. आज की इस वीडियो में हम class 11 का physical education का आपका कल paper होने वाला है और उसका हम एक और जो आपका प्रैक्टिस paper इसे आप कह सकते हैं, ठीक है, आप इसे प्रैक्टिस paper कह ले, इसे आप sample paper कह ले, ठीक है, या आप इसे question paper जो भी समझ ले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। mid term का जो paper होने वाला है आपका, उससे जो रिलेटेड आपका सिलेबस है, एक तो उसमें दिया गया है, ठीक है, जो क्वेश्चंस लिए गए उसमें वो आपके mid term के जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग है और ये paper आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। इसमें से ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जो आपके कल के paper में आने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें समझने के लिए। और ये आपका physical education का paper है, hindi और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में मैं आपको समझाऊंगा, दिखाऊंगा paper किस तरह से आपका paper का पैटर्न रहेगा। साथ ही हम पूरे paper को सॉल्व करके देखेंगे किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे सर आगे आगे की तरफ आए हम, तो यहाँ पे आपका जो है समय दिया गया है, तीन घंटे आपके पास होंगे। अस्सी सत्तर नंबर का जो आपका paper होगा, ठीक है, physical education का सत्तर नंबर का paper होता है, तीन घंटे आपके पास टाइमिंग होगी। और सामान्य निर्देश की बात करें तो यहाँ पे हमने पहले भी paper किए हैं, अगर आपने वो भी नहीं देखे तो जरूर देख लीजिए जाके। हमने ऑलरेडी जो है दो चार जो है paper देख ली है, उनको जरूर देख ले आप। सामान्य निर्देश की बात करें हम तो इस प्रश्न पत्र में टोटल जो है तीस क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। आ, सभी क्वेश्चंस अनिवार्य है, एक से बारह तक जो क्वेश्चंस होंगे वो एमसीक्यू पर बेस होंगे। तेरह से लेके जो सोलह तक क्वेश्चन होंगे वो दो दो नंबर वाले होंगे, फिर सत्रह से लेके छब्बीस तक जो क्वेश्चन होंगे तीन नंबर वाले होंगे, और सत्ताईस से लेकर जो है तीस तक जो क्वेश्चन होंगे ये पांच नंबर वाले होंगे। तो ये आपका जो है सामान्य निर्देश जिसे आप कहते हैं ये रहता है paper का। और इंग्लिश मीडियम में भी कुछ इसी तरह से है, जैसे यहाँ पे बताया गया है द क्वेश्चन जो जनरल इंस्ट्रक्शंस है यहाँ पर, जैसे the question paper consist of thirty questions, तीस क्वेश्चन होंगे इसमें। ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, सभी क्वेश्चन अनिवार्य है। क्वेश्चन नंबर वन टू जो है ट्वेल्व तक, जो बारह तक क्वेश्चन होंगे वो मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन होंगे और ये एक एक नंबर वाले होंगे। आगे है तेरह से सोलह तक जो क्वेश्चन होंगे ये दो मार्क्स के होंगे, जो सत्रह से लेकर छब्बीस तक होंगे ये थ्री मार्क्स के होंगे, और सत्ताईस से लेकर तीस तक जो होंगे ये फाइव मार्क्स के होंगे। तो ये इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से है और ये आपका पहला पेज रहता है paper का, ठीक है। और अगर अभी तक आपने हमारे क्लास 11 टेलीग्राम जो हमारा चैनल है या आप इसे ग्रुप कह सकते हैं ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। आपको ये लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही अगर आपको लिंक से ओपन नहीं हो पाता है तो आप जो है टेलीग्राम पे जाके class eleventh one two three four search कर सकते हैं, इससे आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो पाएंगे। वहां पे आपको बहुत सारी चीजें प्रोवाइड करवाई जाती है, तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। साथ ही कोई डाउट रह जाता है आपका तो ये मेरा Instagram आईडी है, ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से आप मुझसे बात कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। सभी बच्चे के क्वेश्चन का जरूर मैं रिप्लाई करता हूँ। तो कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट रह गया हो ठीक है, या रह जाता हो तो आप मुझसे जरूर जो है इसमें इसमें पूछ सकते हैं। अब हम आते हैं डायरेक्ट paper की तरफ। paper जो है आपका यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। यहाँ से मैं hindi और इंग्लिश, hindi मीडियम में आपको बताऊंगा, इंग्लिश मीडियम में मैं आपको दिखाते चलूंगा। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो देख सकते हैं। शारीरिक शिक्षा में शारीरिक शब्द का क्या अर्थ होता है, ये सबसे आपका पहला क्वेश्चन है कि जो शारीरिक शिक्षा आप पढ़ते हैं physical education, उसमें जो शारीरिक रहता है ये शब्द, इसका क्या मीनिंग है, क्या दर्शाता है? ये व्यायाम को दर्शा रहा है, सिर्फ शरीर को दर्शा रहा है, ठीक है, प्रशिक्षण या शरीर व इसमें समाहित मस्तिष्क, आत्मा और आर्गन, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, द निकल के राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, आप इन पे फोकस मत करिए, अ ब स और द, यहाँ पे आपको फोकस करना है राइट आंसर कौन सा है। ए बी सी डी जो है आगे पीछे भी हो सकता है, तो ये चीजें थोड़ी देखते हैं। तो ये थोड़ी जो है आपको अ ब स द ऐसी लगेगी, क्योंकि ये जो है बनाने में थोड़ी गलती हो चुकी है। आगे हम आते हैं इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं वो देख सकते हैं कुछ इस तरह से कि यहाँ पे पूछा गया है what does the term physical in physical education represent. यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश मीडियम में मैं आपको दिखाते चलूंगा, ठीक है, और hindi मीडियम में मैं आपको बता भी दूंगा पढ़ के। दूसरे पे आते हैं, शारीरिक शिक्षा के मुख्य रूप से कितने उद्देश्य है। तो टोटल जो है इसमें एक ऑप्शन नहीं लिखा है, एक ऑप्शन मान लेते हैं हम, जो द ऑप्शन है वो है आपका आठ, ठीक है। और यहाँ पे जो राइट आंसर निकल के आ जाएगा आपका पांच राइट आंसर निकल के आ जाएगा। जो शारीरिक शिक्षा है उसके मुख्य रूप से कितने उद्देश्य है, पांच उद्देश्य है, यहाँ पे ये हो जाएगा राइट आंसर। आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, इंग्लिश मीडियम के बच्चे देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, एक पत्रकार के लिए किस गुण का सबसे अधिक, जो एक पत्रकार रहता है उसके लिए किस गुण का सबसे ज्यादा अधिक जो है आवश्यकता होती है, उसे मीठा बोलने का कौशल होना चाहिए, उसमें मृदभाषी कौशल, खूबसूरत व्यक्तित्व होना चाहिए, उत्कृष्ट बोलने की कौशल, बोलने का कौशल। तो राइट आंसर निकल कर आ जाएगा आपका बा, उत्कृष्ट बोलने का कौशल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे इंग्लिश मीडियम में भी कुछ इस तरह से है, which quality is most needed for a journalist, ठीक है। तो राइट आंसर मैंने आपको बता दिया है, एक्सीलेंट स्पीकिंग स्किल्स यहाँ पे डी हो जाएगा। आगे आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, पहले खेलो इंडिया गेम्स कहाँ हुए थे? जो सबसे पहला खेलो इंडिया गेम्स है ये कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था दिल्ली में। राइट आंसर आपका हो जाएगा ब, इसका दिल्ली में जो है पहला खेलो इंडिया गेम्स हुआ था। आगे हम आते हैं इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से है, दिल्ली राइट आंसर होगा इसका। अथवे में पूछा गया है, चौथे के अथवे में, कि इनमें से कौन सा यम का भाग नहीं है, अपरिग्रह नहीं है, अस्तेय नहीं है, कि सत्य या संतोष। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा संतोष, इसका जो है आ, यम का जो है भाग नहीं है। ऑप्शन जो द है वो राइट आंसर हो जाएगा।
आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है आपका पांचवा, प्राचीन ओलंपिक गेम्स जो है किसके सम्मान में आयोजित किए जाते हैं? ये हमने पहले भी डिस्कस किया था। जो पहले के जो गेम्स हुआ करते, प्राचीन ओलंपिक जो होते थे वो किस किसके सम्मान में जो है आयोजित किया जाता था, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है थियोडोसिस, जियूस, हरकुलस, ठीक है, पोसिडोन। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका जो है जियूस। जियूस इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका। इसे आप जानते भी होंगे, यहूदियों जो होते हैं उनके भगवान है ये, ठीक है। जो ज्यूस है उनकी ये उनके भगवान है। आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर जो आपका पांचवा है, आ, ये आपका जो है क्वेश्चन नंबर पांचवा हमने कर लिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है और राइट आंसर हो जाएगा आपका सर दारो दोराबाजी टाटा, ठीक है, दोराबाजी टाटा इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है पहले भारतीय ओलंपिक संघ के जो है सबसे पहले अध्यक्ष थे। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका सेवंथ है, शारीरिक पुष्टि के जो है कितने घटक होते हैं? तो राइट आंसर निकल के आ जाएगा पांच घटक शारीरिक पुष्टि के होते हैं। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। इसी में अथवे में पूछा गया क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शरीर जो है सर्व समधर्नात्मक आसन नहीं है? ये आपके सामने ऑप्शन है, मयूरासन, धनुरासन, चक्रासन या शोषासन। तो राइट राइट आंसर हो जाएगा आपका शोषासन जो है इसका राइट आंसर निकल के आ जाएगा, ऑप्शन जो है आपका द, ठीक है। आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। वसा वसा, अस्थि, जल एवं मांसपेशियों का प्रतिशत मानव शरीर में क्या कहलाता है? देखिए वसा है, अस्थि है, जल और मांसपेशियों का जो प्रतिशत है मानव शरीर में क्या कहलाता है? आपके सामने ऑप्शन है मांसपेशीय शक्ति, मांसपेशीय सहन शक्ति, लचक या शरीर की संरचना। तो राइट आंसर जो निकल कर आ जाएगा आपका द आ जाएगा, जो शरीर है, शरीर की संरचना यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर जो आपका नाइन रहता है, किसी भी शक्ति का विरोध करने की क्षमता क्या कहलाता है? अगर हम विरोध कर रहे हैं किसी का तो राइट आंसर क्या होगा? आपके सामने ऑप्शन है मांसपेशीय शक्ति, मांसपेशीय सहन शक्ति, लचक या शरीर की संरचना। तो मांसपेशीय शक्ति होगा इसका राइट आंसर जो होगा अ होगा, नोबे का अ हो जाएगा आपका। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो देखते जाए, आपका आंसर जो है वही होगा जो आपका hindi में आंसर है, सेम क्वेश्चन है। इसी में अथवे में बोला गया क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला गया है कुछ लाइन जिसमें बोला गया मुझे जीतने दो, लेकिन यदि मैं जीत नहीं सकता तो मुझे अपने प्रयास में बहादुर होने दो। ये शपथ जो है किन खेलों में लिया जाता है, किस खेल में लिया जाता है? तो आपके सामने ऑप्शन है, यहाँ पे आपको जो है इसका राइट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, विशेष ओलंपिक जो भारत है उसमें जो है ये कहा जाता है, ये पंक्तियां है कि मुझे जीतने दो और अगर मैं नहीं जीत सका तो मुझे अपने प्रयास में बहादुर होने दो। तो ये राइट आंसर हो जाएगा आपका right answer A. English medium में कुछ इस तरह से है। आगे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10वां है आपका, स्वास्थ्य संबंधी पुष्टि का लक्ष्य क्या रोकना होता है? तो स्वास्थ्य संबंधी जो पुष्टि है उसका क्या रास्ता रोकना, बीमारी, ताकत या क्षमता। तो बीमारी रोकना जो है इसका कार्य लक्ष्य होता है, ठीक है, बीमारी रोकना इनका लक्ष्य होता है। आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां जो क्वेश्चन है ये आपका अभिकथन ए और आ, कारण आर वाला जो क्वेश्चन है दिया जाता है। इसमें अभिकथन जैसे दिया गया है, समावेशी शिक्षा एक नवीन पद्धति है जिसमें कठिनाइयों से शिक्षा प्राप्त करने वाले और असमर्थता वाले बच्चों बच्चे एक ही छत के नीचे सामान्य बच्चों के साथ जो है शिक्षा ग्रहण करते हैं। कारण, प्रभावशाली समावेशी कार्यक्रम में अध्यापक ऐसी क्रिया को अपनाते हैं जिसमें सभी विद्यार्थी शामिल हो सके, चाहे वो उसके व्यक्तित्व, लक्ष्य या भिन्न भिन्न हो। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए और आर दोनों ही सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है ए की। आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर बारहवें की तरफ। इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से है ये। बारहवें क्वेश्चन पे आते हैं। बारहवां क्वेश्चन है कि एक वॉक चिकित्सक, ठीक है, C W C W S N की किस क्रिया में मदद करता है? ठीक है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे में जो है वॉक चिकित्सक जो है किस प्रकार मदद करता है आपको बताना है। पोषण, खेलने, संवरने, गति क्रियाओं को बढ़ाने में। तो राइट आंसर आ जाएगा आपका ब, पोषण जो पहला दिया गया है। ठीक है, मैंने आपको पहले भी कहा था आपको जो है इस पे ध्यान नहीं देना है, ये सारी चीजें जो है थोड़ी गलत टाइप हो गई है, इधर उधर हो गया। तो राइट आंसर जो हो जाएगा पोषण की एक वॉक चिकित्सक जो है वो पोषण में मदद करता है जो बच्चे अक्षमता वाले होते हैं या विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं। आगे हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर जो तेरहवा है आपका, पूछा गया है खेलो इंडिया जो प्रोग्राम है उसमें शामिल जो नए खेल है और त्योहार है उनके नए खेल त्योहारों के नाम आपको बताने हैं। तो खेलो इंडिया शीतकालीन खेल जो है शीत ऋतु, बर्फ इत्यादि में खेले जाने वाले खेल जैसे आइस हॉकी हो गया आपका, आइस स्केटिंग हो गया आदि जो है 2020 में जो है शुरू किए गए। खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल जो है भारत के बीच ये मुकाबले 2020 में शुरू हुए। ठीक है, तो ये इसके बारे में नए आप नाम इधर जो आप देख पा रहे होंगे नए खेल या आप कह सकते हैं त्योहारों के नाम, तो आइस हॉकी हो गया, आइस स्केटिंग हो गया, ये हो जाएगा।
हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। आप क्वेश्चन नंबर जो चौदवा है, प्राचीन ओलंपिक खेलों के बारे में लिखना है आपको। तो सबसे पुराने जो ओलंपिक है, सबसे पहला जो ओलंपिक है वो सात सौ छिहत्तर बीसी में हुआ था, ठीक है। और जो है इसको एंड कर दिया गया तीन सौ चौरानवे एडी में। रोमन के राजा थे थियोडोसिस, इनके द्वारा जो है बंद कर दिया गया। खेलों में धार्मिक मूल्य ज्यादा था, युद्ध जो है ओलंपिक खेलों के दौरान रुक जाते थे। सिर्फ यूनानी ही इस प्राचीन जो प्राचीन जो ओलंपिक है उसमें क्या है, यूनान के लोग ही इसके अंदर भाग ले सकते थे, ये चीजें थे इसके अंदर, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक के बारे में आपने जाना, और प्राचीन और अभी के ओलंपिक में जो है काफी ज्यादा अंतर है, तो वो क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपसे, मैंने पहले के paper में करवा रखा है वो क्वेश्चन। आगे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें की तरफ। क्वेश्चन नंबर जो पंद्रहवा है, सुखासन करने के क्या लाभ होते हैं आपको बताना है। तो मानसिक सुख और शांति का अनुभव होता है, ठीक है। चिंता, अवसाद या फिर क्रोध में लाभदायक होता है। बैठने की सही आदत का बनना इससे होता है सुखासन से। Write the benefits of a doing Sukhasana, ठीक है, इंग्लिश मीडियम में है। और आगे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलहवें की तरफ। क्वेश्चन नंबर जो सोलहवां पूछा गया है, चार्ल्स ए बुचर के अनुसार जो है शारीरिक शिक्षा की आपको परिभाषा देनी है। तो चार्ल्स ए बुचर के अनुसार जो है शारीरिक शिक्षा की परिभाषा जो है, शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया का महत्वपूर्ण भाग है और इसका उद्देश्य शारीरिक प्रक्रिया के माध्यम से नागरिकों यहाँ पे आएगा, ठीक है, नागरिकों का शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और सामाजिक विकास करना है, जिन्हें इनके परिणामों को देखकर चुना गया है। तो ये जो है चार्ल्स ए बूचर के अनुसार जो है शारीरिक शिक्षा है। इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से हो जाएगा। आगे हम आते हैं अथवे में दिया गया है, समाधि ध्यान के लिए पहले क्या पूर्व अपेक्षित है, ठीक है, यहाँ पे बोला गया समाधि ध्यान के लिए पहले क्या पूर्व अपेक्षित है, तो यम व नियम को समाधि, ठीक है, आपने पढ़े होंगे और मैंने आपको बताया था। तो उसके अंदर क्या है, ध्यान के लिए पहले पूर्व अपेक्षित है, जिसमें यम जो है, यम में अहिंसा है, सत्य है, अस्तेय है, ब्रह्मचर्य है, अपरिग्रह शामिल है। सोच, संतोष, तप, स्वास्थ्य व ईश्वर प्राणिधान शामिल है, ठीक है। आगे आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर जो सत्रहवां रहेगा आपका, ये रहेगा आपका कुछ दो लाइनें दी हुई होंगी और इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे ग्यारहवीं कक्षा का एक विद्यार्थी है जो दृष्टिबाधित है, ठीक है, उसका उनका एक सप, सपना है कि वो ओलंपिक में भारत के लिए पदक जीते। उन्होंने इस संदर्भ में अपने अध्यापक से विचार विमर्श किया और इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए, जैसे ऊपर की घटना समझकर प्रश्नों के आंसर आपको देने हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं हम। क्वेश्चन नंबर जो वन है, शारीरिक शिक्षक कौन कौन से ओलंपिक खेल सुझाए जिसमें विद्यार्थी भाग ले सकते हैं। तो यहाँ पे है ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, पैरालंपिक, शीतकालीन शीतकालीन ओलंपिक या डेफलंपिक। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, पैरा पैरालंपिक जो है इसका राइट आंसर निकल कर आ जाएगा। ऐसे छात्र जो है पैरालंपिक जो खेल होते हैं ओलंपिक होते हैं उसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आगे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे पे, कितने तरह के जो दिव्यांग वर्ग है, ठीक है, पैरा ओलंपिक में भाग लेने के लिए मान्य है। तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है पांच, सात, दस या सोलह। तो राइट आंसर हो जाएगा दस तरह के जो आप कह सकते हैं दिव्यांगता, यानी दस तरह के जो अक्षमता वाले लोग होते हैं, जैसे किसी का पैर टूटा है तो एक गिना जाएगा इसको, किसी का हाथ नहीं है दो, कोई देख नहीं सकता तीन, तो ऐसे तरह के दस तरह के जो है ओलंपिक में मान्य रखा गया है दस तरह के अगर दिव्यांगता उनमें से है। अब वो कौन से दस है आपको पता होगा, आप गूगल भी कर सकते हो, बाकी इसमें दस तरह के हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो तीसरा है इसका पूछा गया है, दिव्यांग खिलाड़ियों के लिए कौन जो है कौन सी भारतीय संस्था मुख्य कार्य करती है, जो सिर्फ क्या करती है दिव्यांगों के लिए, दिव्यांग खिलाड़ियों के लिए। तो स्पेशल ओलंपिक भारत है, special Olympic India, India special Olympic Bharat और स्पेशल ओलंपिक। सबसे पहला ऑप्शन जो है ए राइट आंसर हो जाएगा आपका, स्पेशल ओलंपिक भारत जो है, जो दिव्यांग खिलाड़ी होते हैं उनकी जो है उनके लिए ही कार्य करती है, उनकी एक संस्था है जो उनके लिए मुख्य काम करती है, जो भी उनसे रिलेटेड है। आगे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर जो है अगले पे, इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से है आपके सामने। अठारहवें क्वेश्चन पे आते हैं हम। सरकारी स्कूल के विद्यार्थी ने खेलो इंडिया 2020 खेलों में स्वर्ण पदक जीता, स्कूल में उनका स्वागत हुआ, प्रधानाचार्य ने उन्हें स्टेज पर भाषण के लिए जो है आमंत्रित किया। अब इससे रिलेटेड आपसे जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पूछा गया है जैसे क्वेश्चन, खेलो इंडिया 2020 में जो है कितने खेल शामिल थे, तो यहाँ पे बात हो रही थी 2020 की, तो यहाँ पे कितने खेल शामिल थे आपसे पूछा गया है, सत्रह थे, अठारह थे, उन्नीस थे या बीस थे। तो राइट आंसर बीस हो जाएगा, बीस खेल जो है शामिल थे इसमें। आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया की शुरुआत कब हुई थी? तो 2020 में जो है प्रधानमंत्री जी द्वारा जो है इसे लाया गया था, 2020 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन जो है ए राइट आंसर हो जाएगा इसका। खेलो इंडिया की शुरुआत जो हुई थी वो 2020 में हुई थी। आ, कितनी छात्रवृत्ति राहुल को प्राप्त हो सकती है? तो उनको जो है पांच लाख आठ आठ साल तक जो है हर साल जो है आपको पांच लाख जो है आठ साल तक हर साल जो है मिलेगी। तो राइट आंसर जो निकल के आ जाएगा वो सी आ जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर जो है अठारहवां है। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा यहाँ तक। तो ये आपका कुछ इस तरह से आपने paper देखे जिसके अंदर आपके एमसीक्यू वाले भी क्वेश्चंस थे, ठीक है, एमसीक्यू वाले भी थे और आपने नम, दो नंबर वाले क्वेश्चंस भी देखे यहाँ पे। तो ये आपका पूरा का पूरा आ, समझ लीजिए कि सेक्शन आपके डिवाइड नहीं किए गए हैं, मतलब आपका बताया नहीं किया गया paper में mid term में सेक्शन है। वैसे आप आ, मेन paper देंगे class 11 का तो वहां पे आपको दिखेगा कि सेक्शन है इतने हैं, ठीक है।
अब आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, अठारहवें के बाद उन्नीसवें की तरफ आते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन जो पूछा गया है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? आपके सामने है ये आंसर। शारीरिक शिक्षा जो है उसका उद्देश्य क्या है? तो सु-, ऐसी सुविधाएं प्रदान करना जो किसी व्यक्ति, जो किसी एक व्यक्ति या समुदाय को कार्य करने के लिए अवसर दे, ठीक है। और वह सभी क्रिया, जो क्रियाएं होती है उसमें शारीरिक रूप से व मानसिक रूप से उत्तेजक व संतोषजनक और सामाजिक रूप से निपुण हो, निपुण हो। तो शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? एक कुशल और योग्य नेतृत्व देना तथा ऐसी सुविधाएं प्रदान करना जो किसी एक व्यक्ति या समुदाय को क्या है, कार्य करने का जो है अवसर प्रदान करे। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा। आगे हम आते हैं इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से है, इसी के अथवे में पूछा जाता है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ओलंपिक और ज्योति वाला जो क्वेश्चन है, ओलंपिक ज्योति या मसाल कहते हैं आप इसे, आ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओलंपिक का जो ज्योति या मसाल आप जिसे कहेंगे, आ, वो क्या होता है, जब गेम स्टार्ट होता है तो जब जलता है और जब तक गेम खत्म नहीं हो जाता ये तब तक जलता ही रहता है। गेम खत्म होने के बाद जो है इसे बुझा दिया जाता है। तो मसाल का जो आरंभ हम देखें सर्वप्रथम जो है एम्स्टर्डम में हुई और 1828 की ओलंपिक खेलों में हुआ था। ऑप्शन में आ सकता है आपके क्वेश्चंस में। इसे ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह से कई महीने पहले जो है प्रज्वलित किया जाता है, यानी उद्घाटन समारोह से जो है कई महीने पहले प्रज्वलित किया जाता है। एक बार जलाए जाने के बाद यह ज्योति तब तक जलती रहती है जब तक कि ओलंपिक जो खेल है वो चलती रहती है। इसे समापन समारोह वाले दिन जो है बुझा दिया जाता है। तो ये राइट आंसर निकल कर आ जाएगा, ये इसका एक्सप्लेनेशन होगा। आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर जो बीसवा है, ओलंपिक मूल्य क्या है? आपके सामने ये बताया गया ओलंपिक मूल्य क्या है। तो तीन तरह की चीजें बताइए, एक श्रेष्ठता, आदर और मित्रता। ये क्या है? ओलंपिक मूल्य है। श्रेष्ठता किस तरह से? खेल में व पेशेवर जिंदगी में सर्वोत्तम करना, महत्वपूर्ण विजय हो, होना, ठीक है, आ, नहीं अपितु संघर्ष होता है, आ, शारीरिक मानसिक व इच्छा शक्ति के स्वस्थ संयोजन का आनंद लेना। तो ये सारी चीजें क्या है? श्रेष्ठता में है। आदर की बात करें तो आत्मसम्मान, दूसरों का आदर, प्राकृतिक वातावरण व नियमों विनियमों का सम्मान इसमें सम्मिलित होता है आदर में। और मित्रता होती है, मित्रता ओलंपिक खेलों का सार व केंद्र बिंदु है, ठीक है। सार व केंद्र बिंदु कौन सा है तो आपसे ऑप्शन में पूछ सकता है। तो मित्रता जो है वो ओलंपिक खेलों का सार व बिंदु केंद्र बिंदु है। व्यक्तिगत रूप से एवं विश्व के सभी व्यक्तियों के बीच आपसी समझ व तालमेल को बढ़ावा देता है मित्रता। तो ये इसको इस तरह से जो है एक्सप्लेन करेंगे।
तो ये आपका क्वेश्चन नंबर जो है 20 कुछ इस तरह से हो जाएगा। और ये आपका जो है क्वेश्चन नंबर 20 का इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से है। आई होप कि आपने यहाँ तक तो जरूर समझ लिया होगा कि किस तरह से आपके paper पूछे जाएंगे, कौन से ओलंपिक वाले जो क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। ओलंपिक ज्योति मसाल देखा हमने, ओलंपिक मूल्य देखा हमने, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य क्या है, तो ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली है। ये पार्ट वन यहीं तक रहने देते हैं हम। पार्ट टू में जो है नेक्स्ट जो आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो हम इक्कीसवें से स्टार्ट करेंगे। आई होप कि आपको इतना तो समझ आ गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चन है इसमें। आप देखेंगे यहाँ पे जो आपका सीट वहाँ पे जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है ज्यादा है, ओलंपिक से क्वेश्चन ज्यादा है और आपका योग वाला चैप्टर है उससे थोड़ा ज्यादा दिख रहा है। सभी से वैसे है क्वेश्चन, ठीक है। जिस पे ज्यादा मेहनत करनी है वो है आपका एक तो आ, ये विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे वाला चैप्टर है वो कर लेना एक आप, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से करना, उसमें से जरूर बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे। बाकी हम नेक्स्ट पार्ट में जो हम उससे रिलेटेड जो बड़े क्वेश्चन हैं वो भी आगे हम डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट पार्ट अगर आपको देखना है तो कुछ देर बाद जो है मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना आप। मैंने अगर उसे अपलोड कर दिया होगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। और ये था पार्ट वन। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो नीचे आपको जो है सब्सक्राइब का जो बॉक्स दिखेगा जहां सब्सक्राइब लिखा होगा आपको उसके ऊपर क्लिक करना है और बेल का आइकन जो है ऑल पर सेलेक्ट कर लेना है। इससे जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूंगा तो आप तक वो पहुंच पाएगी, जिससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाओगे। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताइए। कोई डाउट रह जाता है तो आप जो है मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। साथ ही मेरी Instagram आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उससे जो है आप मेरे से सीधे बात कर सकते हैं। कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे वहां पूछ सकते हैं, उसका आंसर मैं वहां पे आंसर आपको जरूर करता हूँ। तो वहां जो बच्चे क्वेश्चन पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। चलिए मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।